नमस्ते, मैं alka thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे खजूर के बारे में। खजूर खाइए और अपने खून को बढ़ाइए। ये कैसे होता है हमारे बॉडी में, सबसे पहले हम जान लेते हैं आखिर खजूर क्या होता है। खजूर हम सभी जानते हैं, अंग्रेजी में हम इसको डेट बोलते हैं। तो खजूर खाने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं हम इसको भी समझेंगे। खजूर जो होता है एक तरह से आप इसको फल भी समझ सकते हैं और एक तरह से आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि ये बहुत टाइम से, बहुत टाइम से बहुत सारे लोग जहाँ पे ठंडा मौसम होता है वो अक्सर इसको अपने डाइट में उपयोग करते हैं ताकि उनके बॉडी में एनर्जी बना रहे। खजूर खाने से बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलती है, कूट कूट करके एनर्जी भरा होता है खजूर में, क्योंकि इसमें विटामिन बी, क्योंकि इसमें विटामिन बी होता है, विटामिन सी होता है, विटामिन डी होता है, पोटेशियम होता है, मैग्नीशियम होता है, मैंगनीज होता है, कैल्शियम होता है, फास्फोरस होता है। ये सभी चीज़ें खजूर में होती है। इसीलिए हम ऐसा मानते हैं कि खजूर में बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है। जब हम खजूर का सेवन करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा ऊर्जा मिलती है। ऐसा हम मानते हैं कि खजूर की जो तासीर होती है वो गर्म होती है, इसीलिए गर्मी के मौसम में नहीं, सर्दियों के मौसम में ज़्यादा खाया जाता है और आपके बॉडी को ये स्वस्थ रखता है, आपके बालों को स्वस्थ रखता है, क्योंकि इसमें होता है बहुत सारा, क्योंकि इसमें होता है बहुत सारा क्या होता है, vitamin B, vitamin C, vitamin D, potassium, magnesium, phosphorus. जो आपकी हड्डी है उसको भी ये मजबूत बनाता है। एक हड्डी को मजबूत होने के लिए क्या चाहिए? एक हड्डी को मजबूत होने के लिए चाहिए फॉस्फोरस, ठीक है, कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये सभी चीज़ें चाहिए और ये सब होता है खजूर में। खजूर आपको एनर्जी देने के साथ-साथ इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में फाइबर भी होता है। फाइबर क्या होता है? फाइबर का मतलब होता है कि फाइबर किसी भी खाना में जब होता है तो आपके कब्ज को वो ठीक करता है। बॉडी में जो भी पाचन की क्रिया होती है, जब भी हम कोई चीज़ खाते हैं, जैसे कि बीन्स हो गया, ब्रोकली हो गई, सब्जी हो गई, हरी सब्जी, साग हो गया, तो ये सब क्या है, ये सब में फाइबर होता है जो हमारे कब्ज को ठीक करने की कोशिश करता है और जो हमारा पाचन का क्रिया है वो काफ़ी अच्छे से होता है, कब्ज नहीं होता है। कब्ज नहीं होगा तो गैस नहीं होगा, गैस नहीं होगा तो आप बिल्कुल अच्छा फील करेंगे और जो मन सो खा सकते हैं। खजूर का जो टेस्ट होता है वो मीठा होता है, लेकिन हम ऐसा मानते हैं कि खजूर में क्या होता है, शुगर तो होता है, लेकिन ये जो शुगर होता है इसमें ग्लूकोज दोनों टाइप का होता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ये दोनों टाइप का शुगर मौजूद होता है, इसीलिए इसका स्वाद मीठा होता है।
ये हमारे हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दिल के लिए, मतलब दिल को स्वस्थ रखने के लिए। किसी को हम सुनते हैं कि दिल में कुछ प्रॉब्लम हो गया, किसी को हार्ट अटैक आ जाता है, किसी को स्ट्रोक आ जाता है, क्योंकि खजूर में पोटेशियम होता है। पोटेशियम को हम क्या लिखते हैं, के लिखते हैं, इसका सिंबल के होता है। पोटेशियम खजूर में पाया जाता है, इसीलिए ये हमारे दिल को अच्छे से बचाता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। बॉडी में जब ये सभी चीज़ें जब कम हो जाती है, जब कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है, जब आपका ब्लड सर्कुलेशन ये बहुत अच्छे से तेज कर देता है, इसका मतलब होता है कि आपका जो दिल है वो अच्छा होने लगा है। दिल में होने वाली बहुत सारी बीमारी फिर नीचे नीचे हो रही है, दब गई है, अब वो वापस से नहीं आएंगी इसके सेवन से, क्योंकि ये मेंटेन करने की पूरी तरह ये कोशिश करता है और मेंटेन करता भी है। खजूर खाने से आपकी स्किन बहुत अच्छी होती है, क्योंकि इसमें विटामिन सी, विटामिन डी होते हैं। साथ ही ये बॉडी में क्या होता है, जो स्किन होती है उसमें कोलेजन की मात्रा को बढ़ाता है। इससे क्या होता है, स्किन की इलास्टिसिटी बढ़ती है। स्किन की इलास्टिसिटी का मतलब होता है आप ज़्यादा उम्र में भी जवान दिखेंगे, क्योंकि आपकी जो त्वचा है वो काफ़ी टाइट रहती है, ढीली नहीं पड़ती है, झुर्रियाँ नहीं पड़ती है खजूर खाने से। खजूर में फाइबर होता है और डेली अगर आप तीन खजूर खाते हैं तो हम ऐसा मानते हैं कि डेली तीन खजूर खाने से 18% आपको फाइबर मिल जाता है, सिर्फ तीन खजूर खाने से डेली। लेकिन गर्मी के मौसम में आपको ये थोड़ा कम कर देना है, क्योंकि जहाँ पे गर्मी होती है वहाँ पे अगर आप खजूर खाएंगे तो पेट में गर्मी की समस्या हो जाएगी। तो जब भी आप गर्मी के मौसम में खजूर खाते हैं तो हफ्ते में दो या तीन दिन ही रखें, वो भी सिर्फ एक एक खजूर आप खा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टेट में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है और बहुत सारे स्टेट में गर्मी कम पड़ती है। उसके हिसाब से आप अपने डाइट को फिर मेंटेन कर सकते हैं। जहाँ पर गर्मी पड़ती है वहाँ पे आपको खजूर के साथ साथ रात में अपने भोजन में सलाद को ऐड करना है, गाजर को ऐड करना है, ताकि आपका जो पाचन है वो दुरुस्त रह सके और आपके बॉडी को ठंडा चीज़ मिले। बॉडी में जब भी आपको जब भी आपको मौका मिला, फिर जब भी आपको मन करता है कि आप कुछ चीज़ें पिएं, जैसे कि जूस हो गया, कोल्ड ड्रिंक हो गया, ये सब चीज़ आप छोड़ करके आप पानी पी सकते हैं। इससे क्या फ़ायदा है, वजन भी कम होता है और दूसरा पानी आपके स्किन को, आपके बॉडी को बहुत अच्छा बनाता है। ये सुनने में थोड़ा सा अटपटा या फिर अजीब आपको लग सकता है, लेकिन ये आपके बॉडी को, ये आपके स्किन को बहुत अच्छा बनाता है। साथ ही आपको जवान दिखाने में पानी बहुत हेल्प करता है। तो पानी की मात्रा आपके बॉडी में बहुत अच्छी होनी चाहिए। बहुत अच्छी का मतलब है शरबत वाला पानी नहीं, ये नहीं है कि आपको चीनी को डाल डाल करके फिर शरबत पीना है, ये नहीं कि आपने कोई कोल्ड ड्रिंक पिया उसमें बहुत ज़्यादा शुगर होता है तो डायबिटीज़ का खतरा उसमें बना रहता है। आपको पानी पीना है, सादा पानी, जिससे आप हमेशा जवान रहे और आपको काफ़ी टाइम तक ये यंग रखता है। तो ये चीज़ें तो हो गई। अब देखिए खजूर का फ़ायदा बहुत सारा हमने देखा है, बहुत लंबे टाइम से इसका उपयोग किया जा रहा है और इसमें कूट कूट करके एंटीऑक्सीडेंट भरा हुआ है। एंटीऑक्सीडेंट का मतलब क्या होता है, इसमें दो प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट भरे हुए हैं। एंटीऑक्सीडेंट में क्या-क्या चीज़ें हैं, चलिए, कैरोटेनोइड्स, और कैरोटेनॉइड्स और फेनोलिक्स, ये दोनों एंटीऑक्सीडेंट भरे हुए हैं। और ये दोनों क्या करते हैं बॉडी में, आखिर एंटीऑक्सीडेंट क्या करते हैं? हमने बहुत सुना है, बहुत हमने पढ़ा भी है, लेकिन क्या हम जानते हैं? देखिए यहाँ पर आपको क्या जानना है, यहाँ पर आपको यही जानना है कि ये जो दोनों एंटीऑक्सीडेंट है बॉडी में फ्री रेडिकल को, फ्री रेडिकल को कम करने का काम करते हैं। मतलब क्या होता है, जो बॉडी में फ्री रेडिकल्स होते हैं वो बीमारी को पैदा करते हैं। इनमें इतनी क्षमता होती है कि ये हमारे किसी भी अंग को खराब कर सके, साथ में उस अंग को ख़राब करते करते ऐसा स्टेज पे ले जाए जैसे कि हमें कोई भयानक बीमारी हो गई हो। तो जो एंटीऑक्सीडेंट होते हैं इसी फ्री रेडिकल पर काम करते हैं और फिर बीमारी पैदा नहीं होने देते हैं, इसकी संभावना को बहुत ज़्यादा कम कर देते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि अभी आपको समझ में आ गया होगा। छठ आ रहा है, मैं सब कुछ समझ रही हूँ, एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा होती है फेस्टिवल की, लेकिन इसी में आपको टाइम निकालना है और आपको पढ़ना भी है। मेहनत आज से कीजिए और मेहनत रोज़ करना है, चाहे आप कम करें चाहे आप ज़्यादा करें टाइम के हिसाब से, लेकिन रोज़ और धीरे धीरे जब कोई मेहनत करता है तो एक दिन ना बहुत ज़्यादा रंग लाता है वो मेहनत। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको पढ़ाई करनी है। चलिए, तो इसी के साथ आज का लेक्चर खत्म होता है। Thank you so much for watching my video. Thank you so much.